आज हम आपके लिए recruitment लेके आ रहे हैं Prasad road and infra private limited की तरफ से। एक काफ़ी अच्छी कंपनी है। बेसिकली जो रोडवेज़ होती है वहाँ ये कंपनी काम कर, करती है। तो अगर आप लोग ROAD PROJECT में या फिर HIGHWAY PROJECT में काम करना चाहते हैं तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा मौका है। यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं तो बेसिकली डिप्लोमा और डिग्री वाले दोनों ही एलिजिबल हैं, फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं और ये आपकी परमानेंट जॉब है। तो डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, कंपनी काफ़ी अच्छी है, ROAD PROJECT में काफ़ी अच्छा काम करती है। अगर आपको अपनी रोड में एक्सपर्टाइज बनानी है तो आप यहाँ पे जा सकते हैं। बेसिकली ये एक तरह की सब कॉन्ट्रैक्टर है। सब कॉन्ट्रैक्टर कौन होते हैं कि एक तो देखिए क्लाइंट होते हैं जो कि बेसिकली पैसा देते हैं, जो कि हमारी जितनी जो पी एस यूज़ होती हैं या फिर जो गवर्नमेंट organization होती हैं वो होती हैं। उनके नीचे कॉन्ट्रैक्टर होते हैं जो कि बड़ी बड़ी कंपनियाँ होती हैं, जैसे कि एल एन टी हो गई, एफकॉन्स हो गई, शापूरजी पालोनजी हो गई, ये सब बड़ी बड़ी कंपनी हो गई। बट यूजुअली होता क्या है कि काम जब बहुत ज़्यादा होता है तो ये जो कॉन्ट्रैक्टर होते हैं ये अपने अंडर एक और कंपनी को हायर कर लेते हैं जिसे हम लोग सब कॉन्ट्रैक्टर कहते हैं। और उनका काम क्या होता है कि जो बचा कुचा काम होता है, जैसे कि कुछ काम अगर बहुत ज़्यादा किसी कंपनी के लिए और वो टाइम पे पूरा नहीं हो पा रहा है तो वो एक सब कॉन्ट्रैक्टर को हायर कर, कर लेते हैं और वो जो, जो काम होता है बचा कुचा वो ये लोग कंप्लीट कर देते हैं। तो वैसी एक तरह की कंपनी है, लेकिन फिर भी एक काफ़ी अच्छी कंपनी है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इनके काफ़ी बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, जैसे कि पी, पी डब्ल्यू डी है। इसी के अलावा आ, आप देख सकते हो एल एन टी हो गया, टाटा हो गया, एफकॉन्स हो गई, एन एच ए आई हो गई, ये सब इनके बेसिकली क्लाइंट्स हैं। तो काफ़ी अच्छी कंपनी है, जो लोग चाहे यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसकी प्रोफाइल मैंने आपको बता दी है कंपनी की, बाकी आप यहाँ पे विजिट करके भी देख सकते हैं। इसकी सारी जानकारी आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगी, वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है। आ, बात कर लेते हैं jobs के बारे में। तो आपको इनके करियर सेक्शन में जाना है। जैसे ही आप जाते हो आप इस, आ, इस समय जितनी भी recruitment हैं सब आपके सामने खुल के आ जाएंगी। हम आपके लिए जितनी भी वैकेंसीज लाते हैं सारी ऑफिशियल वेबसाइट से लाते हैं और सारी की सारी ऑथेंटिक jobs होती हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं पहली वैकेंसी निकल के आ रही है प्लानिंग एंड बिलिंग इंजीनियर के लिए। ये आपकी जॉब परमानेंट जॉब रहने वाली है। क्वालिफिकेशन अगर आपने B E B tech in civil या फिर डिप्लोमा इन civil engineering कर रखा है तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल हैं। नेक्स्ट वैकेंसी है सीनियर SITEENGINEER, यहाँ पे भी अगेन आपकी फुल टाइम जॉब है। क्वालिफिकेशन में डिप्लोमा और B E B tech in civil वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है क्वांटिटी सर्वेयर अर्थ वर्क की, बेसिकली जो अर्थ वर्क होता है वो यहाँ पे आपको करवाना पड़ेगा। यहाँ पे भी अगर आपने डिप्लोमा या फिर B E B tech in civil engineering या फिर अगर डिप्लोमा इन सर्वे कर रखा है तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट वैकेंसी निकल के आ रही है साइट सुपरवाइजर के लिए। ये बेसिकली I T I वालों के लिए है।
अगर आपने टेंथ पास किया है, ट्वेल्थ पास किया या फिर बी ए बी कॉम वाले हो तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बेसिकली साइट सुपरवाइजर की पोस्ट है। तो ये बेसिकली यहाँ पे चार पोस्टें आपके लिए निकल के आ रही हैं। अगर हम बात कर लेते हैं एक्सपीरियंस का, तो देखिए कहीं पे एक्सपीरियंस मेंशन नहीं है। तो अगर आप फ्रेशर हैं तब भी जा सकते हैं, एक्सपीरियंस है तब भी जा सकते हैं, बट हाँ काम की नॉलेज होनी चाहिए, प्लानिंग और बिलिंग आना चाहिए। इसी के अलावा एग्जीक्यूशन करवाना आना चाहिए और अर्थ वर्क का जो सर्वे होता है वो आपको यहाँ पे करना चाहिए, यानी कि आपको टीएस चलाना आना चाहिए, पॉइंट्स उठाने आने चाहिए और उसे AUTOCAD में प्लॉट करना आना चाहिए। मैं जो बातें बोल रहा हूँ उन पर ध्यान दीजिएगा, अगर वो सब आपको आती तभी आप इस पोस्ट पे जाइए। अप्लाई हमेशा उसी पोस्ट के लिए किया करिए जो कि काम आपको आता है और जिसमें आप लोग इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि अगर कल को मान लीजिए किसी और पोस्ट के लिए आप लोग अगर शॉर्टलिस्ट हो भी गए और अगर वो आपको काम नहीं आता है तो एक तरह से आपका मौका ख़राब हो जाएगा, क्योंकि आपको उसमें जो जॉब मिलने वाली तो है नहीं। बाकी इसकी हर एक चीज़ मैंने यहाँ पे आपको बता दी है, जिसमें आप इंटरेस्टेड हैं उसमें आप फॉर्म यहाँ पे डाल सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है आप एक छोटा सा फॉर्म देख सकते हो। आपको अपना नाम डाल देना है, मेल आईडी, फ़ोन नंबर, किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो डाल के अपना जो भी यहाँ पे आपको अपना रेज्यूमे टाइप कर देना है और अपना मैसेज कुछ भी आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं कि आप यहाँ पे बेसिकली बेसिकली टाइप किया जाता है कि कोई कंपनी आपको क्यों हायर करे, तो आप अपने बारे में थोड़ा यहाँ पे जो आपकी खूबियाँ हैं वो यहाँ पे लिख सकते हैं ताकि उस कंपनी को पता चल जाए, जो रिक्रूटर बैठा है उसको पता चल जाए कि हाँ आप में ये ये खूबियाँ हैं, तो वो आपको हायर कर लेगा। फिर आपको यहाँ पे सबमिट करके क्लिक कर देना है। अगेन इसकी लोकेशन की बात कर लें तो ये जो कंपनी है बेसिकली महाराष्ट्र की है, बट हाँ जहाँ जहाँ पे इनके प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं वहाँ वहाँ पे आपकी यहाँ पे लोकेशन रहने वाली है। बाकी जहाँ इनके चल रहे हैं प्रोजेक्ट्स वहाँ पे आप जाके देख भी सकते हो, ठीक है। और बाकी सैलरी की अगर बात कर लें तो वो कुछ अभी क्लियर नहीं है। सैलरी डिपेंड करती है आप पे डिपेंड करती है और आपके एचआर पे डिपेंड करती है, जितनी भी होगी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं। जैसे आप हमारी वेबसाइट पे जाते हैं थोड़ा नीचे स्क्रॉल कर लीजिएगा, आप देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो Prasad road and infra private limited. जैसे ही आप व्यू मोर पे क्लिक करते हो, नीचे जाने के बाद आप यहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हो। इनकी वेबसाइट और अप्लाई करने का लिंक दोनों ही यहाँ पे आपको मिल जाएगा, तो यहाँ से जाके डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। आ, तो ठीक है, फिलहाल आज के लिए भी के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया है इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मेरी एक और चीज़ है, आप में से कितने लोग टनलिंग सीखना चाहते हैं प्रॉपर अगर सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर दें, मैं एज सून एज पॉसिबल उसके लिए एक प्रॉपर कोर्स ले आऊँगा। तो ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। तो फिलहाल आज के लिए भी के लिए इतना ही। Thank you and God bless all of you.